Congress की सोच इससे नजर आती है, जब विदेशी धरती पर Rahul Gandhi जाते हैं तो वहां पर जाकर किनके सहयोग से उनके कार्यक्रम होते हैं। जिन लोगों के नाम ऐसी संस्थाओं के साथ जुड़े हैं जो भारत के खिलाफ एजेंडा चलाते हैं, और फंडिंग कौन करता है? जो भारत के टुकड़े टुकड़े करने की बात करते हैं उन अभियानों की फंडिंग करता है। जो शाहीन बाग मामले में फंडिंग होती है उन लोगों की फंडिंग करते हैं जो भारत के खिलाफ जहर उगलते हैं। और Rahul Gandhi जी के कार्यक्रमों का आयोजन भी वो लोग करते हैं जिनको सीधे प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष तौर पे वहां से फंडिंग होती है, समर्थन मिलता है। वो लोग जो पाकिस्तान की गुणगान करते हैं और भारत के खिलाफ एजेंडा चलाते हैं, वही Rahul Gandhi जी का समर्थन और उनके कार्यक्रमों का आयोजन करते हैं। तो मेरा सवाल Rahul Gandhi जी और Congress पार्टी से है कि ऐसी कौन सी मजबूरी है कि भारत विरोधी ताकतों से उनको समर्थन लेना पड़ता है, सहयोग लेना पड़ता है, उनके निमंत्रण स्वीकार करने पड़ते हैं, उनके मंच पर जाकर भारत के खिलाफ आवाज उठाते हैं Rahul Gandhi. तो क्या ये देश को तोड़ने की बात जो देश के बाहर और देश के अंदर करते हैं, इनका एजेंडा केवल सत्ता में आने के लिए कभी टुकड़े टुकड़े गैंग, कभी शाहीन बाग वालों के साथ, तो कभी देश के बाहर जो देश के खिलाफ एजेंडा चलाते हैं उनके साथ चलते हैं। Rahul Gandhi जी, देश को जवाब देना होगा। क्या मजबूरी है कि जब चीन अतिक्रमण करने का प्रयास कर रहा था और भारत के सेना मुंह तोड़ जवाब दे रही थी, तब आप चीन के अधिकारियों के साथ बंद कमरे में कौन सी बातचीत कर रहे थे? राजीव गांधी फाउंडेशन को पैसा चीनी अधिकारियों से क्यों लिया गया? ऐसी कौन-कौन सी ताकतें सोरोस जो भारत के खिलाफ जहर भी उगलते हैं और भारतीय लोकतंत्र को तोड़ना भी चाहते हैं, उनके खिलाफ एक लगातार काम कर रहे हैं। उनके वाइस प्रेसिडेंट आपके भारत जोड़ो यात्रा में क्या करते हैं? उनसे जुड़ी हुई सहयोगी जो आपकी अमेरिका यात्रा में थी वो वहां पे क्या करती है? ये भारत विरोधी ताकतें Congress पार्टी और श्रीमान Rahul Gandhi जी के साथ क्यों जुड़ी हैं? इनका एजेंडा क्या है? ये देश को साफ करें।